नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। मित्रों, ज्योतिष की इस अंक में हमारे दर्शक हैं कानपुर से हर्ष जी। जी हाँ, हर्ष जी हैं कानपुर उत्तर प्रदेश से, और ये IAS की तैयारी कर रहे हैं। तो IAS की तैयारी कर रहे हैं तो इनका प्रश्न है कि हाँ, इसमें सफलता मिलेगी कि नहीं मिलेगी। तो हर्ष जी, आपको बताना चाहेंगे कि आपके सबसे पहले तो कि अगर आपने डेट ऑफ बर्थ जो हमें भेजी हुई है वो शत प्रतिशत सही है तो उसके अनुसार गणनाएँ भी सही होंगी। तो उस हिसाब से जो गणना आई है सामने आपकी Kundali के अनुसार, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ सही है तो जो गणना हुई है उसके हिसाब से बताना चाहेंगे कि जो IAS की तैयारी आप कर रहे हैं उसमें जो सफलता की बात है वो 2026 के बाद संयोग अच्छा सा आएगा। अभी आप हताश नहीं होइएगा, मेहनत करिएगा, इतना आसान भी नहीं होता है ये परीक्षाएं। तो आप मेहनत करिएगा, 2026 के बाद आपको सफलता मिलेगी। उसके लिए हम आपको कुछ उपाय बता रहे हैं, कुछ पूजा बता रहे हैं छोटी-छोटी, वो आप करिएगा पर डे, आपको मनवांछित फल की प्राप्त होगी। सबसे पहले हर्ष जी आपको बताना चाहेंगे, जैसा कि मैं सबको बताता हूँ कि जितने लोग भी ज्योतिष, ज्योतिष या धर्म और ईश्वर पर विश्वास रखते हैं वो लोग मांसाहार का बिल्कुल भी सेवन ना करें। मित्रों, जब भी आप मांसाहार का सेवन करते हैं पिछले एक वर्ष के आपके सारे पुण्य क्षीण हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। तो इसलिए सबसे पहले अगर आप मांसाहार का सेवन करते हो, मांस मदिरा दारू इसका सबका सेवन करते हो तो ये बिल्कुल बंद कर दीजिए, राक्षसी प्रवृत्ति बिल्कुल छोड़ दीजिए। क्योंकि मित्रों, मांस वही खाते हैं जिनका शरीर, बॉडी प्रकृति ने, भगवान ने उसके अनुकूल बनाया है। जितने भी मांस खाने वाले जीव होंगे, आप लोगों ने देखा होगा या गौर करिएगा, उसके दांत, उसका स्वभाव वैसा बना होगा, उसके दांत वैसे होंगे कि आपको मांस खाने लायक आगे लंबे ऐसा करके बने होंगे। जैसे आप शेर को देखेंगे, कुत्ते को देखेंगे, अपन लोगों के जो दांत होते हैं, हम लोगों के जो दांत होते हैं, इंसानों के जो दांत होते हैं, उसमें ऐसा कुछ नहीं होता कि आगे लंबे हो मांस खाने के टाइप को। फिलहाल ये छोड़ दीजिए, प्रकृति ने हमें बिल्कुल शाकाहारी रहने के लिए बनाया है। अब बस ये है कि इंसान ही सबसे ज़्यादा गलत करता है इस दुनिया में, तो वैसा हमें नहीं बनना है, हमें शाकाहारी रहना है। तो हर चीज़ आप शाकाहारी रहिएगा। 2026 के बाद आपका संयोग आएगा। आप कुछ उपाय करिएगा। उपाय में सबसे पहले है आप शनिवार के दिन, शनिवार के दिन आप लीजिएगा लोहे की कोई वस्तु या सरसों का तेल या काला कपड़ा, कोई काला वस्त्र, तीनों में से कोई दो चीज़ ले लीजिएगा क्योंकि ज़्यादा महंगी नहीं है।
यथाशक्ति दो चीज़ ले लीजिएगा, उसमें यथाशक्ति आप दक्षिणा लगा दीजिएगा और किसी गरीब निर्धन लाचार व्यक्ति को आप दान करिए कर दीजिएगा या आप किसी सुयोग्य ब्राह्मण को आप दान करिएगा। ये प्रक्रिया आप हर शनिवार करिएगा, लगातार सात से नौ शनिवार करिएगा, फिर उसके बाद थोड़ा सा ब्रेक दीजिएगा, फिर उसके बाद आप लगातार करते रहिएगा जब तक कि आपको सफलता न मिल जाए। उसके साथ साथ सोमवार को आप क्या करिएगा, सोमवार को पूजन के पश्चात आप चावल लीजिएगा सफ़ेद और पंछियों को चुगाइएगा। जहाँ पे चिड़िया हो, पक्षी हो, कबूतर हो, कोई भी हो, वहाँ पे आप पक्षियों को सफ़ेद चावल आपको खिलाना है, उन्हें चुगाना है। ये आप लगातार करिएगा हमेशा ऑल लाइफ, आपको मनवांछित फलों की प्राप्त होगी। उसके साथ साथ आप हनुमान जी की सच्चे मन से आराधना करिए, सच्चे मन से आप आराधना करिए। आप मंगलवार या शनिवार को हनुमान जी के मंदिर में जाइएगा, अवश्य आपके अगल बगल हो तो बिल्कुल जा, जाना ही होगा। और वहाँ आप उनको चोला चढ़ाइएगा। हर्षी चोला उसी को बोलते हैं जो मोटा सिंदूर होता है हनुमान जी को जो अर्पित किया जाता है, उसमें घी और सिंदूर या चमेली का तेल, इत्र, ये सब चीज़ें यथाशक्ति आप मिला के उसमें आप लेप करिएगा प्रभु को। इसी को बोलते हैं चोला चढ़ाना। चोला चढ़ाइएगा, उसी चोले में से पैर का थोड़ा सा जब हाथ में आपके लगा रहेगा तो पैर में प्रभु के स्पर्श करके आप सीधे से टीका करिएगा। ये आप शनिवार मंगलवार बीच बीच में एक आध छोड़ के, नहीं तो आप हो सके कर सके तो हर हफ्ते करिएगा, लगातार करते रहिएगा सच्ची मन और पूरी श्रद्धा के साथ, आपको असातीत लाभ होगा। जब भी आपको थोड़ा सा लगे कि हाँ लाभ हो रहा, पॉजिटिव हो रहा है, अच्छा हो रहा है, हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। मित्रों, जब आप लोग कमेंट करते हैं, अपनी समस्याएं बताते हैं तो बहुत ही तकलीफ़ होती है, लेकिन जब उसका निदान होता है, प्रभु की कृपा होती है, थोड़ा सा अच्छा होता है, आप लोग बताते हैं तो बड़ी खुशी होती है कि हाँ मेहनत हमारी सफल हो रही है। क्योंकि ये परोपकार, ये निःशुल्क सेवा हम, हमारी टीम आपके लिए सदैव इसीलिए करती है कि आप लोगों का मार्गदर्शन हो, प्रभु की कृपा हो, प्रभु की शरण में आए हम लोग, क्योंकि वही एक ऐसे हैं, प्रभु ही ऐसे हैं जो सबका कल्याण कर सकते हैं। तो आप ये सारे उपाय सच्चे श्रद्धा के साथ करिएगा हर्ष जी, आपको मनवांछित फलों की प्राप्त अवश्य होगी। जो हमारे नए मित्र वीडियो देख रहे हैं उनसे अनुरोध रहेगा कि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे इस परिवार के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। मित्रों, बेल आइकन से यही होता है कि जो वीडियो अपलोड किए जाएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाता है। तो दोस्तों, मिलते हैं एक नए ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।